नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का Indian Flying के इस वक्त की नई अपडेट में। आज के इस वीडियो में आप सभी लोगों के साथ शेयर करने वाले हैं कि एयरलाइंस और ट्रैवल से कौन-कौन सी बड़ी अपडेट निकलकर सामने आ रही है। पहली बड़ी खबर की जानकारी चाइना से सामने आ रही है। चाइनीज़ गवर्नमेंट ने अब फाइनली अपने यहाँ पर इंटरनेशनल फ़्लाइटों को आने की अनुमति दे दी है। आप सभी लोगों के साथ एनडीटीवी की तरफ से जो खबर सामने आई है वो न्यूज़ शेयर करना चाहेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर साफ-साफ बताया जा रहा है कि अब चाइना के बीजिंग में इंटरनेशनल फ़्लाइटें पूरी तरीके से चालू हो चुकी है। जो लोग भी चाइना के लिए ट्रैवल करना चाहते हैं वो सभी लोग ट्रैवल करके जा सकते हैं। चाइना में जाने के बाद आपको सात दिन क्वारंटीन में रहना पड़ेगा। इसके बाद तीन दिन आपको होम क्वारंटीन में भी रहना पड़ेगा। नेक्स्ट अपडेट भारत के सिविल एविएशन मिनिस्टर ज्योतिरादित्य सिंधिया की तरफ से सामने आ रही है। ज्योतिरादित्य सिंधिया ने सभी एयरलाइंस कंपनियों से मुलाकात करी है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर जो खबर सामने आई है उसके अनुसार बताया जा रहा है कि एविएशन फ्यूल के लगातार बढ़ रहे दामों को देखते हुए इस मीटिंग को रखा गया है और इस मीटिंग में इस बात को लेकर डिस्कस किया गया है कि आखिरकार जो एयरलाइंस कंपनियां अपने टिकटों के दाम को लगातार बढ़ा रही है उसको कैसे कम किया जा सकता है। यदि आप एयरलाइंस से ट्रैवल करते हैं तो आपने भी नोटिस किया होगा इस समय एयरलाइंस कंपनियों ने अपने टिकट के दाम को दो से तीन गुना तक बढ़ा दिया है। Next update Bagdogra international airport को लेकर सामने रही है। आपको बताना चाहेंगे कि वेस्ट बंगाल के बागडोगरा एयरपोर्ट से अब इंटरनेशनल फ़्लाइटें पूरे दो सालों के बाद चालू हो चुकी है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर वेस्ट बंगाल में दो एयरपोर्ट हैं जहाँ से आप इंटरनेशनल फ़्लाइटों के माध्यम से ट्रैवल कर सकते हैं। अभी तक केवल कोलकाता एयरपोर्ट से ही इंटरनेशनल फ़्लाइटें ऑपरेट हो रही थी, लेकिन अब फाइनली कोरोना वायरस ख़त्म होने के पूरे दो सालों के बाद बागडोगरा इंटरनेशनल एयरपोर्ट से भी फ़्लाइटें चालू हो चुकी हैं। इसके अलावा एक और ख़बर यहाँ पर सामने रही है जो कि न्यूजीलैंड जाने वाली एक फ़्लाइट से एक फ़ोटो शेयर की जा रही है। आप सभी लोगों के साथ भी ये फ़ोटो शेयर करना चाहेंगे जहां पर एक छोटे बच्चे को इस तरीके से मास्क पहनाया गया है कि उसका पूरा चेहरा ही मास्क से ढका हुआ है और आप ये फ़ोटो देख सकते हैं जो कि इस समय सोशल मीडिया पर काफ़ी ज़्यादा वायरल हो रहा है। आपको बताना चाहेंगे कि न्यूजीलैंड भी उन सभी देशों में शामिल है जिन्होंने कोरोना वायरस ख़त्म होने के बाद भी अभी तक पूरी तरीके से अपनी उड़ानों को चालू नहीं किया हुआ है। बहुत सारे लोग अभी भी न्यूजीलैंड जाने का वेट कर रहे हैं, लेकिन वहां की सरकार की तरफ से ऐसे नियम लागू किए गए हैं जिस कारण से अभी भी लोग ट्रैवल नहीं कर पा रहे हैं।